हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे advertising copy. नेक्स्ट आप देखते हैं कि advertising copy से रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो फर्स्ट आता है इसका मीनिंग, फिर इसके Examples, फिर आता है कि essentials of effective copy, good advertising copy में क्या क्या एट्रीब्यूट्स होने चाहिए। तो इन सभी को डिटेल में पढ़ने से पहले कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप advertising management की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसमें कि आप एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देखेंगे। और डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट्स के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में ही सोशल मीडिया के लिंक्स भी अवेलेबल है, आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। कोई डाउट है तो मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए, कमेंट कीजिए। और advertising copy के कितने टाइप्स होते हैं और इसके एलिमेंट्स आप नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो फर्स्ट आता है Meaning ऑफ advertising copy कि advertising copy का मीनिंग क्या होता है। तो किसी भी advertising copy में इंक्लूड होते हैं रिटन टेक्स्ट, जिसमें होते हैं डायलॉग्स, कैची पंच लाइन या फिर स्टेटमेंट, और ये सब बोलने वाले वर्ड्स होते हैं किसी भी एड में। ये या तो लॉन्ग या शॉर्ट रन हो सकते हैं। इनको बनाया जाता है हेडलाइंस को, सब हेडलाइंस को, बॉडी को, इलस्ट्रेशंस को, लोगो को, स्लोगन को। किसी भी एडवर्टाइज़र द्वारा उसको ब्रांड नेम दी जाती है। तो इसको डिज़ाइन किया जाता है कि उसको कैसे कम्युनिकेट करना है ताकि डिज़ायर मैसेज आ सके टारगेट कंज्यूमर से। तो advertising copy में हम देखते हैं कि जैसे ये रहता है तो ये स्लोगन यहाँ पर आप देख सकते हैं, लोगो बना हुआ है, ये हेडलाइंस और ये सब हेडिंग्स और ये बॉडी कॉपी। तो advertising copy की जिन चीज़ों से मिलके एड बनता है, जो भी उसमें आपको चीज़ें दिख रही है, वर्ड्स दिख रहे हैं, heading, sub heading, slogan, logo, images, तो वो सब होती है advertising copy. जो advertising copy होता है तो ad copy में कंटेंट्स होता है जो कि इनकरेज करता है पोटेंशियल्स बायर्स को कि उनको क्या एक्शन लेना है किसी भी प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए। तो ad copy में ऐसी चीज़ों का यूज़ किया जाता है कि जो भी बायर है वो अट्रैक्ट हो और वो सोचे कि उसको ये प्रोडक्ट ख़रीदना ही। तो उसमें आप इमोशनल रिस्पॉन्स देखते हैं, वैल्यू को कम्युनिकेट करते हैं और अगर कोई डाउट है तो उसको एड्रेस करते हैं कि आप उसको सॉल्व कर सकें। तो इफेक्टिव ad copy से आपकी सेल्स इंक्रीज़ होती है और प्रॉफिट भी इंक्रीज़ होता है। तो ये एडवर्टाइज़र, मार्केटिंग प्रोफेशनल्स जानते हैं कि उनको कैसे ad copy से इम्प्रूव कर सकते हैं सेल्स को, प्रॉफिट को। तो ये स्ट्रेटजी को वो अपनाते हैं कि इफ़ेक्टिव ad copy को वो कैसे यूज़ करें। तो advertising copy एक टर्म है जो कि यूज़ की जाती है कि क्या मेन टेक्स्ट है एडवर्टीज़मेंट में उसको डिस्क्राइब किया जा सके और वो टेक्स्ट में कैसे डायलॉग्स है, कैची पंच लाइन है, कंपनी के डिक्टम्स है, वो सभी चीज़ें एडवर्टाइजिंग की कॉपी में मेंशन रहती है। अगर प्रिंट, रेडियो और टेलीविज़न एडवर्टाइजिंग की बात आती है तो उनका मैसेज का एम होता है कि वो डेवलप करे, रिटेन करे टारगेट कस्टमर्स के इंटरेस्ट को, ताकि वो किसी भी प्रोडक्ट को परचेस कर लें। तो advertising copy इतनी इफ़ेक्टिवली बनाई जाती है कि वो बायर को मोटिवेट करती कि वो तभी उस प्रोडक्ट को बाय करे, उसकी तरफ अट्रैक्ट हो, उनका कोई डाउट है तो वो सॉल्व की जाए, सेल्स इंक्रीज़ हो सके, प्रॉफिट इंक्रीज़ हो सके उसकी वजह से। नेक्स्ट, तो advertising copy का एग्जाम्पल ब्रॉडर वाटर है, जो कि पानी की एक ब्रांड है। ये ब्रांड उन लोगों के लिए बनाई गई है जो के ऊपर ज़्यादा मेंटल वर्क रहता है, बिजी रहते हैं, ताकि वो कम टाइम में अच्छे इंग्रेडिएंट वाले वाटर को या फिर उसके बेनिफिट्स को ले सके। तो डायरेक्ट लैंग्वेज में इसका फोकस था कि वो प्रोडक्ट के बेनिफिट को बताए, टैगलाइन को बताए कि वो कितनी सिंपल है, और उन्होंने सिंपली टैगलाइन के थ्रू एंड कर दिया कि लोग उसको याद रखें प्रोडक्ट के बेनिफिट को। तो एग्जाम्पल के लिए तो इन्होंने क्या किया कि ऑफ़र किया कि लाइट मिनरल कंटेंट वाटर है, जिसकी प्रॉपर्टी की ये ब्रेन बूस्टिंग इंग्रेडिएंट ऑफ़र करता है, अनमेच बेनिफिट देता है। और इसका एडवांटेज उन्होंने लिखा कि एनिवर्सरी की सेल्स पे आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो उन्होंने लिखा था be broader be better broader water. तो इस तरीके से उन्होंने अच्छी क्वालिटी के एक ब्रांड ने अपने वाटर को प्रमोट करने के लिए उन्होंने डायरेक्टली उसके बेनिफिट को बताया, उसकी ad copy में इस टैगलाइन को यूज़ किया ताकि वो डायरेक्टली लोगों को टारगेट कर सके और उनकी सेल्स को इंक्रीज़ कर सके। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है Essential ऑफ इफेक्टिव कॉपी की क्या क्या असेंशियल्स होते हैं इफेक्टिव कॉपी के। तो कॉपी को इफेक्टिव और इनइफेक्टिव ये आपका पर्सनल जजमेंट है। ये डिफ़िकल्ट है कि हम उसको कैसे इवेल्यूशन करें कि वो सब्जेक्टिव है, पर्सपेक्टिव है और वो क्या गुड है, उसके अंदर कितना सक्सीड कर सकते हैं, उससे हम कितने टारगेट कंज्यूमर्स तक पहुंच रहे हैं और कितना फेवरेबल एटीट्यूड उस प्रोडक्ट के लिए प्रोड्यूस कर रहे हैं लोगों का, लोग क्या एक्शंस लेते हैं उस प्रोडक्ट को बाय करने के लिए। इफ़ेक्टिव कॉपी बनाते टाइम पे कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है। तो एक गुड एडवर्टाइजिंग की कॉपी में क्या क्या एट्रीब्यूट्स होते हैं, तो essential of an ad copy, credibility, attention, conforming, apt, clear, brief और अश्योरेंस ऑफ बेनिफिट। तो इन सभी को डिटेल में देखते हैं। तो फर्स्ट आता है इट इज़ ब्रीफ. तो ब्रेविटी सोल होती है, तो मोस्ट ऑफ द रीडर चाहते कि जितना छोटा होगा, शॉर्ट एडवर्टीजमेंट होगा, तो वो उसको पूरा ध्यान से पढ़ने की कोशिश करते हैं। अगर बड़ा होगा तो वो आधे वर्ड्स छोड़ देते हैं, आधे कट कर देते हैं। तो इस तरीके से वो एडवर्टीजमेंट को रीड करेंगे। जब भी एड की कॉपी बनाए वो शॉर्ट होनी चाहिए या फिर ब्रीफ होना चाहिए। नेक्स्ट सेकेंड आता है इट इज़ क्लियर कि जो भी copy है वो बहुत क्लियर होनी चाहिए ताकि इजीली और उसको जल्दी से पढ़ा जा सके रीडर्स द्वारा, और मतलब उसको सिंपल वर्ड्स में क्लियरली एक्सप्लेन किया जाना चाहिए, क्लूज़ देने चाहिए, लोग उसको इंटरप्रिटेट कर सकें। और जिस मैनर में कॉपी बनी है उसमें आपको ट्रेडिशनल जितना लोगों की हैबिट्स है उसके अकॉर्डिंग क्या कस्टम है, नेशनलिटी है, मतलब लोकल एरिया के अकॉर्डिंग जितना उन लोगों की आदत है वो जितना ईजीली समझ सकते हैं उतनी क्लियर तरीके से टू दी पॉइंट आपको कॉपी में सारी बातों को एडजस्ट करना होता है। नेक्स्ट, इट इज़ एप्ट कि जो भी एडवर्टाइजिंग की कॉपी है वो एप्ट होनी चाहिए, मतलब जो भी रिक्वायरमेंट है या जो भी नीड है आपकी उसके अकॉर्डिंग मैच होना चाहिए, वैसा कंटेंट आप उस कॉपी में या उस एडवर्टीज़मेंट में लिखें। तो जब भी राइटर advertising copy को बनाता है तो उसके अंदर आर्ट होती है कि वो कैसे वर्ड्स को सिलेक्ट करेगा, क्या डिज़ायर वो चाहता है कि प्रोडक्ट के किन फीचर्स को, किन क्वालिटीज़ को वो बताना चाहता है ताकि कस्टमर्स को सेटिस्फाइड किया जा सके कि क्या डिज़ायर रिजल्ट्स होंगे। तो कॉपी राइटर देखते हैं कि उसकी क्या पोजीशनिंग है कस्टमर्स के लिए और वो चूज़ करें सूटेबल यूएसपी को। तो एप्ट के लिए वो देखते हैं कि क्या उनकी ज़रूरतें थी और क्या चीज़ को वो बताना चाहते थे वो पूरी तरीके से, तो उन चीज़ों को वो कॉपी के अंदर अच्छी तरीके से बता सके ताकि उनका जो मैसेज है वो डिलीवर हो सके। नेक्स्ट, नेक्स्ट होता है इट इज़ पर्सनल कि एडवर्टाइजिंग की कॉपी होती है वो स्पेसिफिक होती है और वो ताकि उसमें कन्फ्यूज़न ना हो तो वो जनरलिटी को भी ध्यान में नहीं रखती है। और ये पर्सनलाइज कॉपी सेंटर्ड होती है प्रोस्पेक्ट से और ये प्रेजेंट करती कि प्रोस्पेक्ट के क्या इंटरेस्ट में है। इंडिविजुअल अपील की कॉपी होती है जिसमें रिटर्न होता है कि प्रोस्पेक्ट से प्रोडक्ट तक जाना है, ना कि प्रोडक्ट से प्रोस्पेक्ट तक। मतलब कि कोई इंडिविजुअल को प्रोडक्ट तक लेके जाना है कि उसको प्रोडक्ट की कितनी नीड है, क्या ज़रूरत है, उस तरह का एटीट्यूड ये रख के और इसको बनाया जाता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है इट इज़ ऑनेस्ट कि जो भी एडवर्टाइजिंग की कॉपी हो उसमें जो मैसेज दिया जा रहा हो वो क्रेडिबल होना चाहिए, बिहेवियरल होना चाहिए कि लोग उस पर बिलीव कर सके कि वो सही है। तो ये उसको ध्यान में रखना चाहिए कि बहुत एक्सटेंट तक उसमें ऑनेस्टी प्रेजेंट होनी चाहिए, ट्रूथ होना चाहिए, जो भी बात उसमें बोली जा रही है वो सही होना चाहिए, कोई भी मिसलीड या मिसप्रेजेंटेशन नहीं होना चाहिए फैक्ट्स का जो कि आपके प्रोडक्ट की या कंपनी की इमेज को डैमेज करे। तो जब भी आप एड की कॉपी बनाएं तो ये श्योर करें कि उसमें आप पूरी ऑनेस्टी रखें, जिसकी वजह से आप कस्टमर्स का ट्रस्ट जीतते हैं और आपको वो ऑनेस्टी, कॉमर्शियल ऑनेस्टी रखनी चाहिए, ना कि जुडिशियल। तो आपको जब भी ad copy बनानी है तो आप ऑनेस्टी के साथ उसको प्रेजेंट करें। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है इट इज़ कन्फॉर्मिंग, कि जो भी ad copy होती है, जो भी स्टैंडर्ड बने हुए हैं या फिर बोला जाए तो जो भी गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन है, एडवर्टाइजिंग मीडिया के रूल्स है, क्या लॉ है, उसको फॉलो करना चाहिए। कॉपी में ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए जो रूल्स के ख़िलाफ़ हो, जो लोगों को नुकसान दे या किसी की रिलीजन पे बात जाए तो ऐसे एड्स को नहीं बनाना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो सिगरेट अल्कोहल होते हैं जिनका कि एड रेडियो टेलीविज़न पे आपको अभी दिखने को मिलता है, पर उसके साथ वो मैसेज भी देते हैं। तो जब भी एडवर्टाइज़र एड की कॉपी बनाता है तो उसको ध्यान रखने की जो भी रूल्स रेगुलेशन है, like provision of the act है कि जिसमें ड्रग्स एक्ट 1940, 50 और 54, तो इसके जो रूल्स है उसको फॉलो किया जाना चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है अटेंशन। जो भी कीवर्ड्स है, पंच लाइन है, वो इस तरीके से होनी चाहिए कि वो कंज्यूमर्स का अटेंशन गैदर करे, ताकि असेंशियल एडवर्टाइजिंग की कॉपी को ध्यान में रखा जाए कि क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है। नेक्स्ट लास्ट आता है अश्योरेंस ऑफ बेनिफिट की जो भी एडवर्टाइजिंग की कॉपी होती है तो उसमें कंटेंट होना चाहिए कि क्या-क्या बेनिफिट्स किसी भी प्रोडक्ट के उसके अंदर होंगे, तो उसको वो प्रॉमिस करना चाहिए कि प्रोडक्ट क्या ऑफर कर रहा है, कंज्यूमर किस प्रोडक्ट को परचेज़ कर रहे हैं, प्रोडक्ट को कैसे यूज़ करना है, तो उसके बारे में एडवर्टीज़मेंट की कॉपी के अंदर बताया जाना चाहिए, उसके क्या-क्या बेनिफिट्स है, कैसे यूज़ किया जा सकता है और अगर कुछ प्रिकॉशंस रखने तो उसका भी मैसेज वहाँ पे देना चाहिए। तो इस वीडियो में आपने देखा कि advertising copy का मीनिंग, एग्जाम्पल क्या-क्या एसेंशियल्स होते हैं कि advertising copy के अंदर। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.